नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. कांग्रेस में जो भगदड़ का दौर चला था वो दौर लगातार जारी है। कांग्रेस पार्टी की मुसीबतें लगातार बढ़ती जा रही हैं। पिछले दो ढाई सालों में कांग्रेस पार्टी के सैकड़ों जो जनाधार वाले नेता थे वो कांग्रेस पार्टी का साथ छोड़कर जा चुके हैं। उनकी महत्वाकांक्षाएं राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हो सकती हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो भी लगातार कांग्रेस पार्टी का साथ छोड़कर जा रहे हैं। अगर हाल फिलहाल की मैं बात करूं तो जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये कांग्रेस की प्रवक्ता हैं, इनका नाम है Radhika Kheda और आज इन्होंने कांग्रेस पार्टी से और अपने उनके पास जो राष्ट्रीय प्रवक्ता का पद था उससे इस्तीफा दे दिया है। मतलब कांग्रेस पार्टी के एक और प्रवक्ता ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया। इससे पहले अगर मैं आपको बताऊं तो गौरव वल्लभ ने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया था और कहा था कि सनातन विरोध की बातें वो नहीं कर सकते। उससे पहले रोहन गुप्ता ने इस्तीफा दिया था, उससे पहले संजय निरुपम ने इस्तीफा दिया था, उससे पहले की अगर बात करें तो एक शेरगिल उनके प्रवक्ता हुआ करते थे, उन्होंने इस्तीफा दिया था। 2017 में शहजाद पूनावाला ने इस्तीफा दिया था, जिनमें से कुछ ने BJP का दामन थाम लिया तो कुछ ने अभी तक नहीं थामा। लेकिन ये कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत चिंता का कारण है। मैं आपको दिखाता हूं कि Radhika Kheda ने अपने इस्तीफे में क्या कुछ लिखा है, उसे देखकर आप कांग्रेस की मानसिकता को एक बार फिर से समझ पाएंगे। Radhika Kheda लिखती हैं, महोदय, आदिकाल से यह स्थापित सत्य है कि धर्म का साथ देने वाले, धर्म का का विरोध होता रहा है। हिरण्यकश्यपु से लेकर रावण और कंस तक इसका उदाहरण है। वर्तमान में प्रभु श्री राम का नाम लेने वालों का कुछ लोग इसी तरह विरोध कर रहे हैं। हर हिंदू के लिए प्रभु श्री राम की जन्मस्थली पवित्रता के साथ बहुत मायने रखती है और रामलला के दर्शन मात्र से जहां हर हिंदू अपना जीवन सफल मानता है, वहीं कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं। मैंने जिस पार्टी को अपने 22 साल से ज्यादा दिए, जहां एनएसयूआई से लेकर एआईसीसी के मीडिया विभाग में पूरी ईमानदारी से काम किया, आज वहां ऐसे ही तीव्र विरोध का सामना मुझे करना पड़ा है, क्योंकि मैं अयोध्या में रामलला के दर्शन करने से खुद को रोक नहीं पाई। मेरे इस पुनीत कार्य का विरोध इस स्तर तक पहुंच गया कि मेरे साथ छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में हुए घटनाक्रम में मुझे न्याय देने से इनकार कर दिया गया। मैंने हमेशा ही दूसरों के न्याय के लिए है हर मंच से लड़ाई लड़ी है, किंतु जब स्वयं के न्याय की बात आई तो पार्टी में मैंने स्वयं को हारा हुआ पाया। प्रभु श्री राम की भक्त व एक महिला होने के नाते मैं बेहद आहत हूं। बार बार पार्टी के समस्त शीर्ष नेताओं का को अवगत कराने के बाद भी जब मुझे न्याय नहीं मिला, इससे आहत होकर मैंने आज ये कदम उठाया। तो आपको बता दूं कि ये इस्तीफा देने से पहले Radhika Kheda छत्तीसगढ़ में गई थी, जहां एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा था कि उनके साथ कुछ विवाद हुआ। एक वीडियो मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो Radhika Kheda का बताया जा रहा है और यह विवाद वहीं से उपजा था। दिखाइएगा जरा एक बार।
जस्ट because मैंने मीडिया वालों से बात करी थी, पवन जी का इंटरव्यू होगा, Because he does nothing. मैं जब उससे बात करती हूँ वो मेरे पे चिल्लाता है कंटिन्यूसली। मैंने आपको ये पहले भी बताया था, मैं पार्टी से भी इस्तीफा दे रही हूँ। I am leaving the party. I can not take it any more.
इस वीडियो में Radhika Kheda रोते हुए बता रही हैं। ये वीडियो Radhika Kheda का बताया गया और Radhika Kheda ने 30 अप्रैल को अपने ट्विटर पर भी लिखा था कि वो बहुत बड़ा खुलासा करेंगी अगर उनके लिए उन, उनके साथ जो अभद्र व्यवहार किया गया है, अगर उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती हूं। ये वही कांग्रेस पार्टी है जो लड़की हूं लड़ सकती का लड़ सकती हूं का नारा देती है, लेकिन Radhika Kheda ने कहा है कि मैं वाकई में एक लड़की हूं और लड़ सकती हूं, अंत समय तक लड़ सकती हूं। इस्तीफा देने के बाद पहली प्रतिक्रिया Radhika Kheda की क्या कुछ आई, सुनवाते हैं आपको।
देखिए, आदिकाल से लेकर आज तक ये सत्य है, कटु सत्य है कि जब जब किसी ने धर्म का साथ दिया है तो उसका विरोध हुआ है, चाहे हिरण्यकश्यप जी हो, चाहे रावण से लेकर कंस तक, ये सब उदाहरण है कि किस तरीके से जब जब धर्म का साथ दिया जाता है तो उन लोगों का विरोध किया जाता है। अ, श्री अयोध्या धाम रामलला की जन्मभूमि हम सब हिंदुओं के लिए बहुत ही पवित्र स्थली है और मैं वहाँ दर्शन करने से अपने आप को रोक नहीं पाई, लेकिन वहाँ जाने का विरोध इस कदर मुझे सहना पड़ेगा मैंने अपने जीवन में कभी नहीं सोचा था। मेरे साथ छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में अभद्रता हुई, आ, मुझे वहाँ पे धक्का मुक्की करी गई, कमरे में बंद कर दिया गया, लेकिन मेरे साथ न्याय नहीं हुआ। मैं चीख चीख कर गुहार करती रही, छोटे से लेकर सबसे बड़े शीर्ष नेतृत्व तक गुहार करती रही, लेकिन मुझे न्याय नहीं मिला। और सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं मिला क्योंकि मैं राम मंदिर होकर आई, मैं राम लल्ला के दर्शन कर कर आई और मैं अपने आप को इस बात से रोक नहीं पाई। जिस दिन से 25 अप्रैल को मैं राम लल्ला के दर्शन करती आई हूँ, मुझे निरंतर विरोध का आ, सामना करना पड़ रहा है पार्टी से, और वो विरोध अब मुझे न्याय के हक से दूर कर देगा और मुझे न्याय नहीं दिया जाएगा। ऐसा होगा प्रभु श्री राम के दर्शन करने के लिए इस तरीके के मेरे साथ व्यवहार और बर्ताव किया जाएगा, मैंने नहीं सोचा था। 22 साल मैंने इस पार्टी में रहकर आ, सेवा करने का काम किया है। एनएसयूआई से लेकर एआईसीसी मीडिया नेशनल कोऑर्डिनेटर प्रवक्ता होने के नाते मैंने कार्य किए हैं और पूरी निष्ठा से और काम किया है। लेकिन आज जब मुझे न्याय की ज़रूरत थी तो पार्टी चुप थी और मुझे कह दिया गया कि चुप रहो और कोई तुम्हें न्याय नहीं मिलेगा। तो बहुत दुख के साथ, बहुत पीड़ा के साथ आज मुझे अपने पार्टी पद से, प्राथमिक सदस्यता से मैंने इस्तीफा दिया है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि रामलला मुझे न्याय ज़रूर देंगे।
मैंने ज्वाइनिंग को लेकर भी विचार किया है।
जी बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। मैं अ, अभी सिर्फ न्याय की लड़ाई लड़ रही हूँ और मेरी लड़ाई कायम रहेगी। लड़की हूँ, लड़ रही हूँ और अंत तक न्याय के लिए लड़ती रहूँगी। और मुझे रामलला में पूरा विश्वास है कि जिनके यहाँ मैं दर्शन करके आई हूँ और उसके बाद मेरे साथ जो ऐसी चीज़ हुई है वो ही मेरा साथ देके।
Radhika Kheda के इस बयान के बाद अब सवाल उठता है वाकई में, क्योंकि इससे पहले गौरव बल्लभ, बल्लभ ने जब कांग्रेस पार्टी के पद से इस्तीफा दिया था, कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया था, तब उन्होंने भी इसी तरीके की बात कही थी कि वो सनातन का विरोध नहीं कर सकती। और अब Radhika Kheda ने जिस तरीके से कहा कि वो रामलला के दर्शन करने गई, उसके बाद से पार्टी का जो व्यवहार है उनके प्रति वो बदल गया। तो क्या सच में कांग्रेस पार्टी सनातन विरोधी हो चुकी है? क्या सच में कांग्रेस पार्टी राम विरोधी हो चुकी है? क्योंकि जब उदयनिधि स्टालिन जैसे नेता सनातन को के समूल नाश की बात करते हैं, सनातन को कीड़ा मकोड़ा बताते हैं, कोरोना बताते हैं और डी, डी के राजा जैसे नेता एचआईवी तक बताते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी उनके विरोध में कुछ नहीं कहती। कांग्रेस पार्टी नहीं कहती कि इन लोगों के जो वक्तव्य हैं, इन लोगों के जो बयान हैं, वो हिंदू धर्म की, सनातन धर्म को मानने वालों की भावनाओं को आहत करने वाले हैं, बल्कि उनके साथ तमिलनाडु में डीएमके के साथ कांग्रेस पार्टी का गठबंधन जरूर है। कहीं गठबंधन में खटास ना आ जाए, कहीं तमिलनाडु का वोटर नाराज ना हो जाए, इस वजह से जो कांग्रेस पार्टी है वो इस तरीके के बयानों से बचती है और इस तरीके के बयानों का आज तक उसने खंडन नहीं किया है। तो जो भी कांग्रेस पार्टी का नेता कांग्रेस का साथ छोड़कर जाता है वो कांग्रेस पर सनातन विरोध, सनातन के विरोध करने का ही आरोप क्यों लगाता है? क्योंकि इससे पहले अगर मैं बात करूं आचार्य प्रमोद कृष्णम की, तो उन्होंने खुले तौर पर कहा था पार्टी छोड़ते हुए कि अब से कांग्रेस पार्टी पर, जब कांग्रेस पार्टी ने राम मंदिर का जो प्राण प्रतिष्ठा थी उसका जो निमंत्रण कांग्रेस पार्टी को मिला था, उसका जो निमंत्रण कांग्रेस पार्टी ने ठुकराया, तब आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा था कि अब कांग्रेस पार्टी के ऊपर राम का श्राप शुरू हो चुका है। कांग्रेस पार्टी के कट्टर कांग्रेसी नेता माने जाते थे आचार्य प्रमोद कृष्णम, लेकिन उन्होंने भी कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया। वो भी Rahul Gandhi का जो नेतृत्व है उसे बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं है। जो भी लोग नेता पार्टी छोड़कर जाते हैं कांग्रेस पार्टी को, वो भले ही कितना भी पुराना नेता हो, Radhika Kheda जो 22 साल से साथ थी, गुलाम नबी आजाद जैसे नेता जो पांच दशक तक कांग्रेस पार्टी के साथ रहे, वो भी साथ छोड़कर चले गए। तो क्या मौजूदा नेतृत्व जो है वो आम कार्यकर्ता से नहीं मिल पाता है? Radhika Kheda जो राष्ट्रीय प्रवक्ता थी, क्या वो नहीं मिल सकती थी Rahul Gandhi से? जो भी नेता कांग्रेस पार्टी का साथ छोड़कर जाता है वो यही आरोप लगाता है कि Rahul Gandhi से, गांधी परिवार से, कांग्रेस आला कमान से मिलने का उन्हें वक्त नहीं दिया जाता। तो ये एक संयोग तो नहीं हो सकता। अब कांग्रेस पार्टी नहीं कह सकती कि Radhika Kheda को भी ईडी का और सीबीआई का डर दिखाया गया होगा, उस वजह से Radhika Kheda ने भी जो है पार्टी को छोड़ दिया। और ये भी कोई इसमें भी कोई बहुत ज्यादा हैरानी की बात नहीं होनी चाहिए कि आने वाले वक्त में अगर Radhika Kheda BJP को ज्वाइन कर लेती है, क्योंकि पिछले दिनों गौरव वल्लभ ने जब इस्तीफा दिया कांग्रेस पार्टी से, तो सुबह इस्तीफा दिया और दोपहर शाम तक उन्होंने BJP का दामन थाम लिया। संजय निरुपम का भी यही हाल है, उन्होंने भी जब इस्तीफा दिया वो भी फिर दूसरी पार्टी में चले गए।
शहजाद पूनावाला BJP में आ चुके हैं। तो कांग्रेस के जितने भी नेता साथ छोड़कर जा रहे हैं उनमें से ज्यादातर नेता BJP के साथ जा रहे हैं। ये कांग्रेस को सोचने की जरूरत है, कांग्रेस को अपनी अंदर विचार करने की जरूरत है। BJP क्या करे क्या नहीं कर रही है वो एक अलग बात है, क्योंकि अगर उसके पास उसका वजूद ही नहीं रहेगा, उसके प्रवक्ता ही नहीं रहेंगे, तो फिर वो जनता तक, जन जन तक अपनी आवाज कैसे पहुंचाएगी। और लोकसभा चुनाव के दौरान जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी लगातार खोखली होती जा रही है, उससे भी कांग्रेस पार्टी का जो आला कमान है नजर नहीं आता कि वो बहुत ज्यादा परेशान होगा। वैसे जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता लगातार कांग्रेस पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं, उस पर आपकी क्या कुछ राय है? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं।